कलाक्ट के सामने डीपीसी पीएस कोयल के शास की आवास में किसे अग्यात व्यक्ति ने आग लगा दी जिस समय आग लगाएगे उस समय डीपीसी वॉप पर निकले हुए थे जैसे हुने आग की सूचना मिली वे तुरंत लौटे और काफी मश्रकत के बात आग पर काबू पा है तो वो वाक से लोटे जब उन्होंने अपने शास के आवस पर पहुचे बाहर का दरवाजा नहीं खुला क्योंकि आग लगाने वाले ने अंदर से कुंदी लगा दी थी पीछे के दरवाजे से भाग गया इसके बात पीछे के दरवाजे से डीपीसी और चप्रासी अंद के साथ बताया कि आग जनी की दूसरी खर्टा है इससे पहले भी एक बार इसी तरह की आग जनी हुई है जब भी कई दस्तावेज जले थे शिवपूर्श समादता अमित कुमार शिवास्तप्राइब हम गए और पांच डस पे हम पहुंच गए थे वहां पांच वजे करीब सर्दा भगर शिंग पार्क में तो हमारे चक्ताची के द्वारा पॉन किया गया कि सब आपके कमरे में धुआ निकल ला है हमने की तो आप एंबू डाल दो एंचिल और बंद कर दो और उसके बाद हम आ मेंन गेट पे उसने क्या किया था कि लॉक तोड़के उंदर से बिल लगा रही तो अम बार की धक्या दिया नहीं कुल आप यहां देखुर है पीछे से गई तो हमारा के तो टरक टोल गया था तो तो पांड लग रही है तो फिर अमने बोज्ञाने का प्यास किया है और बो वह सब्सक्राइब करें गए तो पूलिस का काम बोट्षान्मिन करेंगी वह थाइए प्रवाजी पूटा हुए था और पीछे के दरवाजी कुंडी भी पूटी हुई थी और उनके घर में कुछ एलमारी में पेपर रखे हुए थे और सूटकेस में सावानुग रह था और बिस्तर और एसी का जो अंदर का वहुता है वो जल के काफी दुकसान पहुचा है तो हम लोगों ने प्रफन पंजिबत कर लिया है और रोपी को हम शीग रती शीग गफ्तार कर लेगी है तो इसके वारे में वह आख लंड नहीं कर पाएं क्योंकि घर में काफी आगवाग लगती थी तो इसी लिए थोड़ा सा उनने बोल रहा था हम शाम को आके पूरा आंक प्याति वारे माम शेस्वाण